Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो देखिए जो आपका RRC GROUP D है और इसमें अगर हम देखें तो यहाँ पर जो आपका HUBLI ZONE है, तो HUBLI ZONE की बात करें तो यहाँ पर अभी तक जो भी कैंडिडेट देखे डीवी मेडिकल के लिए शॉर्टलिस्ट हो गए थे, उसके बाद उनका यहाँ पर प्रोविजनल पार्ट पैनल जो है वो देखिए जारी किया जा रहा है, यानी कि उनका जो पैनल है वो यहाँ पर अभी भी जारी हो गया है, यानी कि फोर्थ पैनल तक आपका देखिए सिलेक्शन जो है वो कैंडिडेट को देखने को मिला है। इसके बाद भी आगे यहाँ जो पैनल है उसमें कैंडिडेट का सिलेक्शन जो है वो देखने को मिलेगा, क्योंकि जो बचे हुए कैंडिडेट हैं जिनका री मेडिकल है उनको होल्ड पे रखा गया है, या आपका जो मेडिकल स्टैंडर्ड है उसमें उनको क्वालिफाई नहीं किया गया तो उसके लिए अभी इनको होल्ड पे रखा गया है। तो आगे हो सकता है कि आपका पैनल जो है उसमें और भी सिलेक्शन जो है कैंडिडेट का देखने को मिले, लेकिन अभी तक देखिए फोर्थ पैनल यहाँ पर जारी हो गया। तो फोर्थ पैनल तक अगर हम देखें तो जो कैंडिडेट अभी यहाँ पर सिलेक्ट हो गए उनके लिए आगे चांस जो है वो यहाँ पर देखिए हो गया है। और इसके बाद जो बचे हुए कैंडिडेट हैं यानी कि जो सेकेंड डीवी का वेट कर रहे हैं उनके लिए यहाँ पर कितना चांस होगा, यानी कि अब जो वीकेंड वाली आपकी सीट है वो यहाँ पर कितनी बची है, यानी कि फोर्थ पैनल से सेलेक्ट होने के बाद जो आपकी सीटें हैं और इसके बाद जो अभी भी कैंडिडेट देखिए सेकेंड डीवी का वेट कर रहे हैं तो उनका कट ऑफ जो है वो यहाँ पर कितना डिस्करेज किया जा सकता है। तो इसमें अगर देखें तो यहाँ पर देखिए आपका HUBLI ZONE में बात करें तो पहले अगर हम वैकेंसी की बात करें तो देखिए यहाँ पर जो टोटल वैकेंसी वो आपकी सात हज़ार एक सौ सड़सठ टोटल वैकेंसी। इसके बाद पीईटी पास कैंडिडेट की बात करें देखिए चौदह यहाँ पे हज़ार छः सौ सोलह कैंडिडेट हैं जो यहाँ पर पीईटी क्वालिफाई थे, यानी कि सो जो आपके कैंडिडेट यहाँ पर पीईटी पास थे उसके बाद फाइनली उनको यहाँ पर डीवी में सेलेक्ट किया गया। लेकिन काफ़ी ज़्यादा कैंडिडेट जो है पीईटी क्वालिफाई थे और इसी वजह से उनको यहाँ पर देखिए कट ऑफ जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिली। तो इसी वजह से जो यहाँ पर बचे हुए कैंडिडेट हैं जिनका सिलेक्शन कुछ पॉइंट से भी रह गया था और इसी वजह से यहाँ पर उनका सिलेक्शन फर्स्ट डीवी में देखने को नहीं मिला था। फर्स्ट डीवी की बात करें तो देखिए इकहत्तर सौ कैंडिडेट के लिए यहाँ पर फर्स्ट डीवी जो है वो जारी की गई थी। फर्स्ट पैनल की बात करें देखिए दस सौ सत्तर कैंडिडेट यहाँ पर फर्स्ट पैनल में सेलेक्ट हुए थे। सेकंड पैनल की बात करें पाँच हज़ार एक सौ बावन कैंडिडेट यहाँ पर सेकंड पैनल, यानी कि सबसे बड़ा पैनल जो है वो यहाँ पर सेकंड पैनल ही जारी किया गया था। उसके बाद देखिए थर्ड पैनल की बात करें एक सौ पाँच कैंडिडेट जो है वो यहाँ पर थर्ड पैनल में सिलेक्ट किए गए थे। फोर्थ पैनल की बात करें देखिए फोर्थ पैनल में यहाँ पर टोटल आपके सिक्सटी कैंडिडेट जो हैं वो सिलेक्ट किए गए थे। और टोटल की अगर हम बात करें तो टोटल यहाँ पर अभी तक जो कैंडिडेट देखिए पैनल में सिलेक्ट हो गए तो छः हज़ार चार सौ आपके सात कैंडिडेट हैं जो यहाँ पर पैनल में सिलेक्ट हो गए थे। लेकिन उसके बाद अगर हम देखें तो यहाँ पर जो आपके डीवी में अ, टोटल अगर हम पहले वैकेंसी देखें तो वैकेंसी आपकी देखिए यहाँ पर सात हज़ार एक सौ सड़सठ, इसके हिसाब से अगर हम देखें तो यहाँ पर आपकी देखिए सात सौ साठ अभी भी वैकेंसी जो है वो यहाँ पर बची हुई है, यानी कि उनमें पूरा चांस रहेगा जो कैंडिडेट यहाँ पर सेकेंड डीवी का वेट कर रहे हैं।
लेकिन उसके बाद अगर देखें तो ये आपका देखिए यहाँ पर जो डीवी में कैंडिडेट सेलेक्ट किए गए थे उसके बाद यहाँ पर उनका फाइनली पैनल आया। तो पैनल के बाद देखें तो जो यहाँ पर बची हुई आपकी वैकेंसी यानी कि अभी भी जो यहाँ पर आपके कैंडिडेट है तो लगभग यहाँ पर जो वैकेंट आपकी वैकेंसी तो वो यहाँ पर अभी भी बची आपकी छः सौ तिरानवे। यानी कि आपका री मेडिकल के लिए जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट हुए यानी कि जो अभी भी यहाँ पर सेलेक्ट होने के बाद उनका पैनल में नाम नहीं आया तो उनको भी अभी चांस यहाँ पर देखने को मिलेगा। यानी कि आगे पैनल जो है वो जारी किया जाएगा, लेकिन फिर भी अगर हम मान के चले कि आपका जो सेकंड डीवी वो लगभग यहाँ पे 600 सीट में देखने को मिलेगा, यानी कि 600 सीट के लिए कैंडिडेट जो है वो सेकंड डीवी में उनका सिलेक्शन देखने को मिलेगा। और सेकंड डीवी के लिए अगर हम बात करें तो काफ़ी कैंडिडेट जो पीईटी क्वालिफाई है और पूरी कैटेगरी में अगर देखें तो काफ़ी कैंडिडेट जो हैं वो यहाँ पर सेकेंड डीवी का वेट कर रहे हैं और 600 वैकेंसी आपकी बहुत ज़्यादा यहाँ पर है, तो इसलिए कट ऑफ जो है वो भी यहाँ पर देखिए काफ़ी कम किया जाने के चांस रहेंगे, क्योंकि वैकेंसी आपकी देखिए जब तक कंप्लीट नहीं होगी आगे भी जो डीवी है वो जारी की जाएगी। तो 600 आपकी यहाँ पर टोटल वैकेंसी जो है वो देखने को मिली है। कट ऑफ की बात करें तो कट ऑफ जो यहाँ पर पीईटी के लिए और इसके बाद आपका डीवी के लिए जो जारी की गई थी, तो ये आपका यहाँ पर पीईटी का कट ऑफ है। इसके बाद यहाँ पर डीवी में जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हुए थे उनका कट ऑफ यहाँ पर जारी किया गया था। तो इसमें पहले देखें तो पीईटी का कट ऑफ देखिए आपका 66.32 यहाँ पर जनरल था और डीवी की बात करें 72.05 यहाँ पे कट ऑफ था। इसमें देखिए तो यहाँ पे 5 पॉइंट आपका 73 मार्क्स जो है वो यहाँ पर इनकरेज किया गया था। और इसके बाद ओबीसी की बात करें 60.26 यहाँ पे आपका कट ऑफ था पीईटी का और डीवी की बात करें 68.18 इसमें देखें तो यहाँ पर 7.94 मार्क्स जो है वो आपका यहाँ पर इंकरेज किया गया था। फिर आता है आपका एससी कैटेगरी और एससी की बात करें 52.51 यहाँ पर आपका पीईटी का था, लेकिन वहीं अगर हम देखें आपका डीवी का कट ऑफ तो लगभग 60.93 यहाँ पर आपका देखिए कट ऑफ आया था, यानी कि एससी कैटेगरी वाले जो कैंडिडेट थे इनका कट ऑफ यहाँ पर 8.42 यहाँ पर आपका पीईटी के बाद फाइनली डीवी का कट ऑफ देखने को मिला था। एसटी की बात करें 48.67 है, डीवी का कट ऑफ आपके गया था 57.50 और यहाँ पे देखिए तो भी आपका देखिए 8.5 83 मार्क्स जो है वो यहाँ पर आपका इनकरेज किया गया है। इसके बाद ईडब्ल्यूएस की बात करें तो ईडब्ल्यूएस में कट ऑफ जो है वो आपका पीईटी का था 50.08 इसमें देखिए तो यहाँ पे जो आपका कट ऑफ फाइनली डीवी के लिए गया था वो आपका 61.58 है, यानी कि सबसे ज़्यादा जो आपका इनकरेज हुआ है वो 11 पॉइंट यहाँ पर 50 है, यानी कि सबसे ज़्यादा जो कट ऑफ है वो आपका ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में ही सबसे ज़्यादा बढ़ाया गया और उसके बाद आपका यहाँ पर सबसे कम जो है वो जनरल कैटेगरी। लेकिन अब जो यहाँ पर सेकंड डीवी का कट ऑफ जारी किया जाएगा उसमें यहाँ पर जो कट ऑफ है वो आपका देखिए जनरल कैटेगरी वाले कैंडिडेट का यहाँ पर डिस्करेज होगा और इसके बाद आपका ईडब्ल्यूएस कैटेगरी सबसे कम जो कट ऑफ है वो आपका यहाँ पर ओबीसी कैटेगरी में ही कम किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पर कैंडिडेट जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन पीईटी पास और इसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पर डीवी फाइनली उनका सेलेक्ट होने की तो वो भी कैंडिडेट जो है वो सबसे ज़्यादा आपके ओबीसी कैटेगरी के हैं। तो इसमें अगर देखें तो यहाँ पे जो आपका कट ऑफ देखिए डिस्करेज किया जाएगा। तो जनरल की बात करें तो जनरल में यहाँ पर आपका देखिए टू प्लस मार्क्स तक जो है वो यहाँ पर कम किया जाएगा, यानी कि अगर देखें तो यहाँ पर सेवेंटी वन सेवेंटी से सेवेंटी वन के बीच में आपका देखिए कटाव बनना है तो बिल्कुल चांस रहेगा यहाँ पर आपके सिलेक्शन होने का। ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो यहाँ पे आपका देखिए बनना सिक्सटी एट यानी कि सिक्सटी सेवन आपके इससे ज़्यादा ही यहाँ पर बनना और सिक्सटी एट के बीच में बनना तो आपका यहाँ पे चांस रहेगा ज़्यादा सिलेक्शन होने का। एससी कैटेगरी की बात करें तो एससी में यहाँ पर आपका देखिए कटाव बनना है वन से लेकर वन पॉइंट फाइव मार्क्स के बीच में तो आपका यहाँ पर ज़्यादा ही चांस रहेगा सिलेक्शन होने का। और एसटी की बात करें तो एसटी में यहाँ पर आपका कटाव बनना है फिफ्टी सिक्स से लेकर फिफ्टी सेवन के बीच में तो आपका यहाँ पर चांस पूरा रहेगा यहाँ पे आपका फाइनली डीवी में सेलेक्ट होने के लिए। लेकिन वहीं अगर हम बात करें आपका ईडब्ल्यूएस कैटेगरी तो ईडब्ल्यूएस में देखें तो यहाँ पर भी आपका देखिए सिक्सटी वन यहाँ पर फाइव पॉइंट आपका फाइव एट गया था, जिसमें अगर हम देखें तो आपका बनना है यहाँ पर सिक्सटी प्लस तो आपका यहाँ पर चांस रहेगा सिलेक्शन होने का। प्लस टू भी देखिए यहाँ पर आपका जो मार्क्स है वो कम किया जा सकता है ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में, क्योंकि यहाँ पर चांस जो है वो सबसे ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो इतना देखिए यहाँ पर आपका कटाव बनना है। सेकेंड डीवी जो है इसमें यहाँ पर बिल्कुल चांस रहेगा जो कैंडिडेट यहाँ पर पीईटी क्वालिफाई और फर्स्ट डीवी में उनका सिलेक्शन यहाँ पर देखने को नहीं मिला था। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा जो भी कैंडिडेट यहाँ पे सेकंड डीवी का वेट कर रहे हैं उनका कटाव जो है वो कैटेगरी वाइज कितना था जिससे उनका सिलेक्शन फर्स्ट डीवी में देखने को नहीं मिला था।